हेलो एवरीबॉडी, आज हम खेल रहे हैं दोबारा से Ranch Simulator. आज का टास्क ये है कि आज अपने को खजाना ढूंढने के लिए जाना है, क्योंकि इस बड़े से नक्शे में, नक्शा बोल रहा हूँ बताओ, इस बड़े से नक्शे के अंदर तीन जगह ऐसी है जहां पर खजाना छुपा हुआ है, जिसको मैंने आज तक कभी नहीं ढूंढा। मतलब खजाने वाला अपडेट बहुत जमाने पहले ही आ गया था, तब मैंने कोशिश किया था, मेरे को खजाना नहीं मिला था, उसके बाद में मैंने कभी ट्राई नहीं किया। तो अभी चलना है अपने को, सबसे पहले अपने बूढ़े अंकल के पास में जाकर पहले लेते हैं उनसे टास्क। बट वहां पर जाने से पहले एक बार घर में चेक कर लेते हैं हमारी मुर्गियों ने कुछ अंडा दिया है या नहीं। मैं सोच रहा हूँ यार कि थोड़ी सी ना अपनी मुर्गियाँ बढ़ा लूँ, ताकि जो अंडे की स्पीड है, देखो इधर एक अंडा पड़ा हुआ है, और कुछ कमेंट ये भी थे कि अंडे जो पड़े हुए हैं उसे रहने दो, बहुत दिन तक रहने दो, उसके बाद में अंडे उठाना, क्योंकि कुछ अंडों के अंदर बच्चे निकलेंगे, कुछ नॉर्मल अंडे रह गए। बट मेरे को पता है अगर मैं तो भी अंडा उठा लूँ और फिर बाद में बास्केट उठाऊंगा ना, तो जो बच्चे होते हैं वो ऑटोमेटिक बाहर निकल ही जाते हैं बास्केट के। खैर, और दूसरा रीज़न ये है ख़जाना ढूंढने का, क्योंकि ख़जाने का टास्क एक बार कंप्लीट कर लिया, उसके बदले में मिलेंगे हमें कुछ पैसे, और उन पैसों से हम फिर एक और ऑयल रिग लगा देंगे आज की एपिसोड में, क्योंकि लास्ट एपिसोड में एक रिग लगा दी। ऑयल रिग का फ़ायदा ये है, उसके पीछे अपने को मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, बस वहाँ पर टाइम टू टाइम हमें गैसोलीन, पेट्रोल, डीजल जो भी है वो प्रोवाइड करना है, और हमें ऑटोमेटिक हर कुछ देर के अंदर काफ़ी ज़्यादा ऑयल मिलता रहेगा। और इतना उतना ऑयल की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ऑयल मिलेगा, और बहुत ज़्यादा ऑयल के बदले में अपने को बहुत सारे पैसे मिलेंगे। मैं बैरल और जेरी कैन ना साथ में लेकर घूम रहा हूँ, और किसी ने कमेंट भी करके बताया था कि तुम्हारे पास ऑलरेडी घर पर जेरी कैन है, तुम्हें नया जेरी कैन परचेस करने की ज़रूरत ही नहीं थी। तो देखो भाई, ये जो जेरी कैन है गाड़ी के अंदर रखा हुआ, ये मेरे घर का जेरी कैन है, और जो ऑयल रिग वाला जेरी कैन है वो ऑयल रिग के काम में आएगा, मतलब वहीं पर उसका डीजल पेट्रोल वगैरह वो जो भी होगा उसी में फुल करेंगे और वहाँ का वहीं लगा देंगे। ये जो घर वाला जेरी कैन है ये अपने घर के यूज़ में काम में आएगा, लॉग्स वगैरह वो कट करने के लिए, वो सारी चीज़ों के लिए। अभी गाड़ी के अंदर पेट्रोल वगैरह वो हर एक चीज़ फुल्लम फुल है। अपने को जाना है इस वाली लोकेशन पर, मार्क कर लेते हैं। यहाँ से सिर्फ 300 मीटर दूर, मैं कोई रास्ते से नहीं जा रहा हूँ, सीधा शॉर्टकट लेके। मेरे को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि ख़जाना कहाँ पर होने वाला है, बट यस कोशिश करेंगे हम, आ, मिल जाएगा कुछ ना कुछ जुगाड़। हेलो भालू, तेरा काम करूँगा मैं अभी, तू डर मत, तेरे को कुछ टाइम के बाद में करें। तुम देख रहे हो किस्मत इसके अंदर, जब हंटिंग करने की ज़रूरत होती है, जब पैसों की ज़रूरत होती है, तब हमें कोई चीज़ नहीं मिलती, ना एक हिरन मिलता है, ना कोई और चीज़ मिलती, ना भालू मिलता है, ना कुछ, ना भेड़िया। बट अभी ज़रूरत नहीं है तो मुंह के सामने दो दो हिरन भाग गए, अभी ये भालू भाग गया, बताओ। ठीक है चलो आ गए हम अपने अंकल की लोकेशन पर। Uh, uncle ji under construction? What is this under construction? I've decided to build a new barn. Could you bring some planks? अबे ये वाला टास्क तो मैंने ऑलरेडी कर दिया हूँ, मेरे को ट्रेजर वाला चाहिए। ठीक है, यहाँ पर ना तीन ट्रेजर है जहाँ तक मुझे पता है। Did you know that warriors from distant northern lands once travel through our mountains region? If you can find three hidden treasures from the ancient warrior, then I will reward you. Oh, भाई एक डैगर नाम का है खजाना, एक हेलमेट नाम का है और एक गॉबलेट नाम का है, ठीक है। मेरे को नहीं पता, इतना बड़ा मैप है, देख रहे हो इतना ज़्यादा बड़ा मैप है और इतने बड़े मैप में कहीं पर भी वो हो सकती है। तो मैं सोच रहा हूँ थोड़ी सी गूगल की हेल्प लेकर कर लेंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल अगर देखें ना तो दो दिन तीन दिन गेम के मेरे को लग ही जाने पूरा हर एक चप्पा चप्पा कोना कोना घूमने के लिए। क्या किया जाए, ऐसे मैनुअली अगर घूमूंगा मेरे को नहीं पता कहाँ पर होने वाला है, या फिर रैंडम कहीं पर भी कहीं पर भी जाए, बट वो भी तो सीन नहीं होने वाला। बहुत ज़्यादा अपने को टाइम लग जाएगा खजाना ढूंढने के लिए। मेरे को जहाँ तक अंदाज़ा है ना दो हज़ार डॉलर तो अपने को कभी भी मिल जाने चाहिए। वैसे मेरे पास में अभी पैसे कितने, एक सौ पैंसठ डॉलर, जो कि काफ़ी कम अमाउंट है। आज अपने को दो कूलर भी परचेस करने, अगर खजाना मिल गया ना, खजाना मिल गया क्या, खजाना मिल के ही रहेगा। पहले चलते हैं हम अपने गैस स्टेशन के पास में, क्योंकि मैंने सुना हूँ गैस स्टेशन के आसपास बोलो या कहीं तो एक कोई तो खजाना छिपा हुआ है। पहले वहाँ पर चलते हैं, वहाँ का चप्पा चप्पा कोना कोना देख लेते हैं, अगर मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो फिर जाने देंगे, अब क्या ही कर सकते हैं। और आते आते ऑयल भी कलेक्ट कर लेंगे, पता नहीं कितना ऑयल कलेक्ट हुआ है। ये अपना गैस स्टेशन है, ठीक है, और इसके ठीक आसपास में कहीं तो खजाना छुपा हुआ है। मैं गाड़ी के अंदर ही बैठकर घूमने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को नहीं पता यहाँ पर भेड़िए है नहीं है, क्योंकि अगर मैं मर गया ना तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। ऐसे क्यों पहाड़ लगे हुए इधर पत्थर? ओ आराम से आराम से, एक ही गाड़ी है हमारे पास में, बिल्कुल आराम से जाना है और खजाना ढूंढ कर आना है, चाहे कुछ भी हो जाए। इधर साइड में कुछ नहीं दिख रहा। पहाड़ी पर जा सकते क्या वैसे? हाँ जा तो सकते हैं। क्या करूँ, गाड़ी रहने दूँ? चलो गाड़ी को रहने देते इधर। ऊपर बंदा हमारा चढ़ सकता है नहीं चढ़ सकता? नहीं यार, और ऊपर तो हम जा नहीं सकते, जाएंगे कैसे और खजाना कैसे ढूंढेंगे वहाँ से फिर? बट सच में भी है भी क्या नहीं यहाँ पर? मैंने सुना हूँ, बस सुनी सुनाई बातों पर सुनकर मैं यहाँ तक आ गया हूँ। यहाँ अभी तक तो मेरे को कुछ भी ऐसा खतरनाक, मेरे को तो अभी शक हो रहा है कि हम सच में वो पहाड़ भी चढ़ पाएंगे या नहीं। यहाँ से थोड़ा सा स्लोप कम लग रहा है ना, मैं गाड़ी खड़े करता हूँ और जाकर चेक करते हैं एक बार। और जा सकते नहीं यार, ये इसके ऊपर नहीं जा रहा, इसके ऊपर नहीं जा रहा भाई, ये ये बस यहीं तक ही फंसा हुआ है। कितना बड़ा खजाना होने वाला है, कैसा दिखने में, मतलब उसका लुक कैसा है क्या है, मेरे को कुछ भी नहीं पता यार। छोटा मोटा पेटी होने वाली है, बहुत बड़ी बड़ी संदूकें होने वाली है, या क्या होगा, नो आइडिया। एक चीज़ तो अच्छी हुई, स्लीपिंग बैग लेकर घूम रहा हूँ मैं अभी अपने साथ में, कहीं पर भी नींद आएगी, अंधेरा होगा, सीधा कुड़ुड़ू सीधा सो जाएंगे भाई। देखो नीचे गैस स्टेशन है, यहाँ पर इतना बड़ा इलाका है, ठीक है। इतने बड़े इलाके में पहले बंदूक निकाल लो और रीलोड कर लो, कहीं से कोई आएगा सीधा ठाए ठाए करके फुस कर देंगे।
नहीं दिख रहा भाई, कुछ भी नहीं दिख रहा इधर तो आसपास में। प्लीज़ मिल जाए यार, छोटा मोटा खजाना चाहिए मेरे को, और कुछ ज़्यादा बड़ी डिमांड थोड़ी कर रहा हूँ। मेरे को ना थोड़ा सा और आगे जाना पड़ेगा, पहाड़ी के ऊपर तो नहीं जा सकते। एक काम करते थोड़ा इस साइड में आगे जाकर देख लेते हैं, हो सकता है मिल जाए, वरना यहाँ से निकल जाएगा और फिर थोड़ा सा डिजिटल चीज़ों का सहारा ले लेंगे, है कि नहीं। बट जो मैप की फ़ोटो मेरे पास में उसके अंदर तो गैस स्टेशन के थोड़ा आगे ही बता रही है लोकेशन, और रोड के किस साइड में है नहीं पता। चलो ठीक है देखते हैं, कहीं इधर साइड में तो नहीं यार, ये तो ऑयल रिग है अपनी। और आ ही गए हैं जब यहाँ पर, एक बार चेक कर लेते कितना ऑयल जमा हुआ भाई। थर्टी सेवन लीटर पेट्रोल बचा हुआ है, पंद्रह लीटर वो जमा हो गया। चलो ठीक है कोई ना, पंद्रह लीटर है ना, रहने देते इसको। यहाँ से एक रास्ता मुड़ रहा है नीचे को, ठीक है, एक रास्ता इधर को जा रहा है, और जो लोकेशन है खजाने की वो बता रही है कुछ इधर साइड में, ठीक है। यार ये वाले रास्ते से तो मैं बहुत बार गया आया हूँ। ये बड़े बड़े पत्थरों के पीछे नीचे कहीं ऐसी जगह गाड़ी जाएगी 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 जाएगी। अरे गई, आ गई भाई, गाड़ी ऊपर तक आ गई। वेरी नाइस। कुछ है, हिरन देख रहे हो यार कितने सारे इधर। मिल जाना प्लीज, थोड़ा सा खजाना दे दोगे तो कुछ हो जाएगा क्या तुम्हारा? परेशान कर रहे भाई खामा खा, अभी एक नहीं मिला, तीन और ढूंढने मेरे को, दो और ढूंढने। रुको इधर नीचे साइड में कहीं चलकर चेक करते हैं, यहाँ पर कहीं मिल जाए तो बहुत अच्छी बात होगी, या फिर गाड़ी लगा के पैदल ही घूम लिया करूँ। और कितनी हिरन मिल रही है तुम देख रहे हो, बड़ी बड़ी हिरन, छोटी छोटी हिरन, सारी टाइप की हिरन, कोई पत्थर के पीछे इधर उधर सब जगह भाई हिरन ही हिरन पड़ी हुई है। I hope मिल जाए, I hope मिल जाए यहाँ पर कहीं अपने को treasure. No idea, please it's a request. यार हट तो नहीं गई अपडेट अपडेट के बाद में लोकेशन चेंज तो नहीं होगी कि मेरे पास में बहुत पुराने ज़माने का मैप पड़ा हुआ है। चलो एक काम करते ऊपर चलते। एग्जैक्ट मैं हूँ कहाँ पर, इतनी ऊपर तो है नहीं जितनी ऊपर मैं चला गया हूँ। रास्त ये वाली जगह पर ना मैं बत, बत, बता रही है लोकेशन। चलो ठीक है, गाड़ी साथ में रखते हैं, गाड़ी लेकर ही जाएंगे। नीचे अगर बता रहा है तो फिर रोड से नज़दीक ही है, उसमें इतना ढूंढने के लिए अपने को मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए हैं। जो मैंने मैप में भी लोकेशन मार्क कर रखा हूँ, ये आसपास देखो ये रास्ता है, ये रास्ते से थोड़ा सा ये जो लोकेशन पर अभी हम हैं ना, ये बहुत ज़्यादा नज़दीक और मेन रोड से काफ़ी ज़्यादा नज़दीक वाली लोकेशन है। नहीं भाई इधर कुछ नहीं दिख रहा मैप में तो, और नीचे बता रहा है, और कितना अब नीचे तो वही आ जाएगा भाई घर। ए घर तो आ गया एक्चुअल में इधर। एक काम करते रोड के उस पार तो जाके कोई सेंस नहीं बनता, क्योंकि उधर एक्चुअल में भी कुछ है नहीं। ये ही एरिया है और ये ही एरिया के बीच में या फिर कहीं तो खजाना छुपा हुआ है जो हमें ढूंढ कर निकालना है। एक पेड़ टूटा हुआ है, क्या यहाँ पर होगा? है यहाँ पर क्या खजाना होने वाला है? कुछ है? दे देना यार भाई, क्यों क्यों गरीब की मजा ले रहे हो बैठ के। ये इधर कुछ चट्टान के नीचे तो नहीं छुपा हुआ है? नो नो, चट्टान के नीचे छुपा हुआ नहीं है, यहीं आसपास में होगा। एक तो मेरी आंखें भी इतनी ज़्यादा नूब है ना, मेरे को सामने की चीज़ जल्दी दिखती नहीं है। अभी तो हम फिर खजाना ढूंढना है, सोच लो अब तुम क्या होगा। बारिश आनी बची थी वो भी आ गई भाई। लो ये पेड़ों के बीच में कहीं खजाना नहीं। ये पेड़ टूटा हुआ है ना, ये मेरे को सिंबल लग रहा है कोई ना कोई चीज़ का भाई, कोई ना कोई चीज़ का ना ये सिंबल होगा। यहाँ पर कहीं छुपा तो नहीं है इसके आसपास में यार, पत्थरों के बीच में बोलो या फिर खुली जगह पर ऐसे नॉर्मल पड़ा हुआ है। हिरन तू निकल ले यहाँ से, सच में दिमाग मत खराब कर, मैं तेरी कुटाई कर दूंगा अभी, मजाक नहीं कर रहा हूँ, चला जा यहाँ से।
Five minutes later.
मैं ना अभी दोबारा से कार अपनी दौड़ा कर गैस स्टेशन आ गया हूँ। एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो यहीं पर है पहाड़ों में, ठीक है। अपने को थोड़ा सा ऊपर जाना है। एक लोकेशन तो मेरे को जो दिखी है वो इधर साइड में ही एक कोई पत्थर है, पत्थर के पीछे रुक जाओ मैं पैदल ही चलता हूँ। यहाँ पर ना ऐसा कोई एक पत्थर बना हुआ है, गैस स्टेशन दिख रहा है यहाँ से अपने को, हाँ दिख रहा है। इसके ठीक थोड़ा इधर साइड में अगर जाएंगे तो यहाँ पर कोई तो एक पत्थर है, पत्थर के पीछे रखी हुई है एक पेटी, और वो पेटी मुझे दिख गई है, दिख गई है, ला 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 ला, ये रही है पेटी। उठेगी पूरी की पूरी पेटी या फिर नहीं? अंदर से सिर्फ एक वो उठेगी। अरे यार पूरी पेटी नहीं उठ रही क्या? चलो ठीक है, जो भी एक मिल रही है। फाइनली फाइनली दूसरी लोकेशन जो है वो जनरल स्टोर के आसपास में, और तीसरी लोकेशन जो है वो बुड्ढे के घर के, मतलब बूढ़े अंकल के घर के बैक साइड में, ठीक है। मैंने कार लगा दिया था कुछ ज़्यादा ही ऊपर। ये लो भाई पहला खजाना मिल गया finally. Let's go to another location. यार सिंपल था, मैं खावा का ढूंढते ढूंढते पता है मैं इस लोकेशन से ना मैं इधर चला गया था, मैं यहाँ तक पहुँच गया हूँ। अभी अपने को जाना है इस लोकेशन पर, ठीक है। यहाँ पर एक लोकेशन है, वहाँ पर भी एक कोई तो ये ट्रॉफी तो मिल गई है अपने को। मैं पेट्रोल डाल देता हूँ यार, मेरी आधी टंकी हो गई है गाड़ी की, पेट्रोल डाल कर ही चलते ना, क्यों खामा खार रिस्क लेना वहाँ पर भी जाने के बाद अचानक एक ही झटके में थोड़ी मिल जाएगा अपने को, टाइम तो लगेगा ना ढूंढने के लिए। पता नहीं कितने डॉलर के अंदर टंकी फुल होगी अपनी, डेढ़ सौ डॉलर वन, हाँ चलो वन फोर्टी नाइन डॉलर है अपने पास। छः सौ मीटर जाना है और शाम का भी वक्त हो गया है, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं वहीं जाकर सो जाऊंगा। बिस्तर इसीलिए मैंने ख़रीदा है पंद्रह डॉलर खर्च करके, ताकि जहां मौका मिले वहीं पर हम सीधा लुढ़क जाए। अभी हम जिस लोकेशन पर जा रहे हैं ना, हो सकता है यहाँ पर अपने को हेलमेट मिले या फिर कुछ दूसरी चीज़ मिले। ट्रॉफी तो देखो मिल गई है, हो सकता है जहाँ तक मेरा ख्याल है अपने को हेलमेट ही मिलेगा। इसको भी ज़्यादा ढूंढने के लिए ना अपने को टाइम नहीं लगेगा, यही बस चील की जो निगाहें हैं हमारी उसको अलर्ट रखना है। मेरे को लग रहा है कि शायद अपने को ऊपर तो नहीं जाना पड़ेगा, हो सकता है ऊपर भी जाना पड़े, कोई ना कोई पत्थर के पीछे अगर रखा हुआ हो तो। यार ये पहाड़ी से याद आ रहा है, ऊपर हंटर का भी घर हुआ करता था ना, ऐसा कुछ तो सीन था जहाँ तक मुझे याद है। एक काम करता हूँ, गाड़ी खड़े कर देता हूँ यार, इधर पैदल जाएंगे वो ज़्यादा बेटर रहेगा, बट हमें चाहिए बंदूक साथ में। और दूसरा तेल का कुआं तो अपना ये सामने ही लगा हुआ है। आज कुछ भी करके कैसे भी करके उसको अपने को एक्टिव करना भाई, कुछ भी करके। मैप में कुछ ज़्यादा ऊपर आ गया हूँ मैं, अपने को इतनी ऊपर तो जाना नहीं है। इधर नीचे साइड में कोई एक छोटे काले पत्थर बोलो या फिर ऐसा डायरेक्ट कहीं तो रखा हुआ है।
A few moments later.
वैसे अभी मैंने जस्ट पता किया, पहले हम जहाँ जा रहे थे वो बिल्कुल सही डायरेक्शन था। हमें ये पूरी पहाड़ी जो है इसके एंड में जाना है, वहाँ पर खजाना छुपा हुआ है। ये खजाना ले लिया, फिर तीसरा खजाना तो भाई वादियों के बीच में, पहाड़ों के बीच में, वो तो बहुत ज़्यादा डेंजरस लोकेशन है, क्योंकि वहाँ पर भालू, भेड़िए और ऐसे तरह के जानवर है। मैं पहले सोचा गाड़ी टेस्टिंग के लिए ना चढ़ा दूँ और आगे जाकर चेक ही कर लूँ क्या है, बट मेरे को लगा कि नज़दीक में ही अपने को खजाना मिल जाएगा, बट नज़दीक था नहीं, इतनी ज़्यादा अंदर अपने को आना पड़ा है। तलवार है यहाँ, हेलमेट है यहाँ भाई, ये हेलमेट तलवार निकलेगी। एंशंट लोगों ने क्या क्या खजाना छुपा के रखे भाई यहाँ पर। गाड़ी में बैठ के आसपास का मुआयना करेंगे वो ज़्यादा बेटर रहेगा। पेड़ वेड़ भी टूट के सहारा बनाया लोगों ने, घर वगैरह वो कुछ तो बनाया। खैर चलो, दो टास्क तो हमारे हो गए हैं, हेलमेट ले लिया है और ट्रॉफी भी ले ली है। अब तीसरी जगह पर ये गॉबलेट पता नहीं क्या है या डैगर जो भी है। अब जो तीसरी लोकेशन होने वाली है ना वो काफ़ी ज़्यादा दूर और काफ़ी ज़्यादा खतरनाक जगह है। वो जो सामने का पहाड़ दिख रहा है तुम्हें, हमें उस वाली जगह पर जाना है। मैं काम करता हूँ, मैप में मार्क कर लेता हूँ। हमें जाना है कुछ इस साइड, सॉरी इस साइड भी नहीं, हमें कुछ इस साइड जाना है। ये हमारे बूढ़े अंकल का घर, यहाँ से ऐसे घूम के इधर साइड में, और इधर ही कोई एरिया के अंदर इलाके में खजाना है आखिरी वाला। अभी रोड वोड से घूम के नहीं जा रहे, बीच में तालाब है, मेरे को पता है। एक काम करते हैं, सीधा ये शॉर्टकट मारते हैं और लोकेशन पर चलते हैं। अंकल तो आज अपने को माला माल करने वाले हैं, बहुत पैसा देने वाले हैं। भालू लोग तुम टेंशन मतलब तुम्हारा भी काम होगा, बट तुम्हारा अभी वक्त नहीं आया है। जब वक्त आएगा तो फिर सब छोड़ छाड़ के मैं तुम्हारे पीछे पड़ जाऊंगा। ये लेक आ रहा, बच गया, शिट।
Shit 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 shit, उठ जा जल्दी से गाड़ी, बिल्कुल बिठा ले अपने अंदर। हाँ जा रहा हूँ, रिवर्स जा रहा हूँ, रिवर्स जा रहा हूँ। गलती हो गई थी, गलती से चले गई वहाँ पर गाड़ी। पानी के अंदर जा नहीं सकते इसीलिए वहीं पर रुक गई है वो। ये पूरा का पूरा इलाका भालुओं वाला है ना, तो थोड़ा रिस्की ही मामला है इधर यार। जिस किसी ने भी एक्चुअल में मेहनत करके, हमने तो देखो गूगल का सहारा लेकर लोकेशन पता कर ली चंद मिनटों के अंदर। एक्चुअल में जो लोग ने ढूंढा होगा सच्ची में एफर्ट करके, उनकी तो भाई बैंड ही बच गई होगी ना। चलो आ गए हैं हम अपनी लोकेशन पर। यहाँ पर थोड़ा सा नज़र रखनी है और बहुत छोटी सी ज... एक सेकंड एक सेकंड, मिल गया क्या? कंकाल पड़ा हुआ है कहीं तो, एक छोटा सा कंकाल है, उसके बीच में तलवार फंसी हुई है और वो अपने को तलवार ढूंढनी है। तलवार ढूंढने के लिए काम करते हैं, बंदूक को करते हैं रीलोड और पैदल ही निकल जाता है। कहीं ना कहीं ऐसे क्यों देख रहा हूँ मैं, हैं ढलान है तो क्या मतलब मेरी गर्दन भी ऐसे ही रहेगी? कुछ भी बात है भाई। <laughs> कहाँ है कंकाल उस दुष्ट आत्मा का? मेरे को कंकाल चाहिए भाई। वेयर is the कंकाल? पता नहीं कहाँ पर पड़ा हुआ है नशा करके। ओ हो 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 हो, ला ला ला, मिल गई तलवार। सारे के सारे खजाने ढूंढ लिए। मैंने गाड़ी यहाँ लगाया था और ऐसे ऐसे घूम के इधर पहुंचे हम। फाइनली फाइनली फाइ फाइनली भाई तीनों के तीनों खजाने अंकल करेंगे माला माल। डेढ़ सौ रुपया है अभी हमारे पास में खाली। अंकल को ये सारा सामान सौंपने के बाद में पता नहीं अंकल कितना पैसा देंगे। मैं पूरा ना पैसा काय में इन्वेस्ट करूँगा मालूम, दो बैरल ले लूँगा। और पहले तो हम वो मशीन अपनी जो ब्लूप्रिंट लगा रखी है हमने, वो वाला हम अपना काम पहले तो कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। अपने बिजनेस को अपने पैरों पर खड़े होने के लिए सख्त ज़रूरत है, क्योंकि एक बार हमने एसेट बना लिया अपना, वहाँ से वो अपने को लाइफ टाइम अनलिमिटेड मनी देता रहेगा। तो अपने को कोई भी चीज़ का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हम अपना मुर्गियों को, मतलब मुर्गी का फार्म बनाते रहेंगे, पिग फार्म बनाते रहेंगे, घोड़े लाकर आराम से उनके पीछे मेहनत करते रहेंगे और हमारी अनलिमिटेड इनकम, मतलब हम यहाँ पर काम करेंगे और पीछे से हमारी इनकम फ्री की, फ्री की बोल सकते हो उसे इनकम, वो रेडी रहेगी, वो अपने को पैसा देते रहेगी। हम कोई और चीज़ से पैसा कमाते रहेंगे और यहाँ से अपने को फ्री का मुफ्त का पैसा आता रहेगा। ये बान हाउस का कौन सा काम करने के लिए बोल रहे हैं मेरे को अब समझ नहीं आ रहा है। इनको रॉ मटेरियल तो मैंने प्रोवाइड कर दिया था। खैर तो अंकल आज पूरा का पूरा दिन लगाकर मैंने फाइनली सारे के सारे ट्रेजर ढूंढ लिए, जिसके बदले में तुमने मुझे पच्चीस सौ डॉलर दिए। मैं तो दो हज़ार डॉलर सोच रहा था, बट तुमने पच्चीस सौ डॉलर दे दिया।
Thank you so much. Under construction वाला टास्क क्या है? ट्रेलर डिलीवरी यार, ये could you pick my fuel trailer from gas station. अरे यार तुम्हारे ये काम मैंने सब कर दिया हूँ। चलो ठीक है, एक काम करते हैं, तुम्हारा ये भी टास्क ले लेता हूँ मैं और अंडर कंस्ट्रक्शन का भी टास्क ले लेता हूँ, ठीक है। ये फ्री का पैसा अपने को मिलेगा। ट्रेलर डिलीवरी तो क्या है, कुछ भी नहीं है वो, मतलब टास्क मैंने इसलिए लेकर रख दिया हूँ कि जब किसी बाद में फ्री टाइम में भी अपने को याद आएगा ना, तो ये बचा कुचा टास्क करके चुटपुट से पैसे वहाँ से हम उठा लेंगे। खैर अभी रात हो रही है, पहले जाते हैं हार्डवेयर स्टोर, हार्डवेयर स्टोर जाकर जो अपना कंस्ट्रक्शन का सामान है वो परचेस करते हैं, पंप पर जाते हैं। आज वहीं सो जाते हैं, आज पंप पर ही सो जाएंगे, वही एक काम करते हैं। हार्डवेयर स्टोर तो बाजू ही है और अपना नया वाला जो पंप है वो भी आजू बाजू ही है। टोटल अभी हमारे पास में पैसे छब्बीस सौ पचास डॉलर कुछ हो चुके हैं I guess, two six four nine dollars. एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। बीस कंक्रीट, बीस मेटल, ठीक है, ये तीन चीज़ चाहिए अपने को। इसके अंदर देखो कितना पैसा जाएगा। कंक्रीट है ये ढाई सौ डॉलर का ही खरीद लेता हूँ, ठीक है, पचास किलो। बाद में भी तो अपने को घर पे भी तो लगेगा, तो ये एक कंक्रीट और ये पचास मेटल, ठीक है। ये पाँच सौ डॉलर यार, साढ़े सात सौ डॉलर तो मेरे इसी के अंदर चले गए। उसके बाद में अपने को चाहिए आ, एक दो दो बैरल ले लेते हैं, बारह सौ पचास डॉलर में इसके अंदर खर्च कर रहा हूँ, ठीक है। या फिर एक काम करते, रुको रुको रुको, पाँच सौ मेटल का तो नीड नहीं है, है ना, तो हम एक काम करते हैं दस बीस, ठीक है, सिर्फ इतना ही लेते हैं। और मैं सोच रहा हूँ ये एक लग्जरी टेबल सौ परचेस कर लूँ, बट बहुत सारा पैसा चल जाएगा, सत्रह सौ डॉलर तो इसी के अंदर लग जाएगा भाई। नहीं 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 नहीं, आ, अभी इतना जो लग रहा है इसके अंदर साढ़े नौ सौ डॉलर खर्च कर देते हैं, ठीक है। मेरे पास में दो बैरल हो गए ना अब, हाँ दो बैरल इधर रह गए, दो बैरल उधर रह गए, चार बैरल रह गए टोटल हमारे पास में। एक के ऊपर एक आ जाएगा। मेरा जेरी कैन में से खाली पड़ा, इसको भी मेरे को फुल करके आना पड़ेगा। सीमेंट मैंने इसलिए ज़्यादा परचेस किया क्योंकि ये अपने को बार बार लगता रहता है। यार इसके ऊपर आ नहीं रहा, कहाँ रखूँ अब इसको। स्लीपिंग बैग को ज़रा सा ज़मीन पर बिछा देता है। ये कॉर्नर में एक बार आ गया ना तो स्लीपिंग बैग तो क्या है फिर कहीं पर भी आ जाएगा, क्योंकि सीमेंट के ऊपर मेटल और ये आना चाहिए। थोड़ा सा सीन हो रहा है। जेरी कैन भी इधर ही रख दो। सारे बैरल जो है ये कॉर्नर में चिपका देता हूँ एकदम, ताकि दूसरी जगह पर दूसरा वाला सामान आ जाए, ठीक है। ये देखो ये आ गया, जेरी कैन इधर बीच में फंस जाएगा, स्लीपिंग बैग इधर ऐसे आ जाएगा। जो मेटल है वो नहीं यार, स्लीपिंग बैग इसके ऊपर आ जाना या फिर इसके ऊपर, ऐसे नहीं आएगा, मेटल को ऐसे लेकर जाना पड़ेगा मेरे को इधर कॉर्नर से, तब जाकर आएगा। स्लीपिंग बैग का थोड़ा सा सीन हो रहा है बस, बाकी कुछ नहीं है। मेटल के ऊपर आ गया ना स्लीपिंग बैग तो मेरा काम हो गया, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया, फाइनली काम हो गया। लेट्स गो, लाइट ऑन कर लेते हैं। पीछे साइड में, पीछे की गली में ही है हमारा नया वाला ऑयल का पंप, बट चालू करने के लिए पेट्रोल लगेगा, पेट्रोल मेरे पास में है नहीं। चलो ठीक है, जाकर पहले पेट्रोल भी लेकर आ जाते हैं। जेरी कैन को भी ओ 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 चलो रिटर्न में नया जेरी कैन परचेस कर लेंगे, अपने को घर पे भी तो लग नहीं, मगर दो जेरी कैन रहे का थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा है। एक जेरी कैन जो है हमने लास्ट एपिसोड में परचेस किया और एक जो हमारा पुराना वाला ऑयल पंप है वहाँ पर लगा दिया। अभी दूसरा जेरी कैन जो मेरे पास में पड़ा, ये इसको फुल करके मैं घर लेकर चला जाऊँगा, क्योंकि घर पर भी अपने को फ्यूल लगता है। और एक और जेरी कैन जो है, ये जेरी कैन को हम अपने नए वाले पंप पर लगा देंगे, समझ गए। अब हिसाब बैठ गया, बट आना भी तो चाहिए यहाँ पर, ख़रीद तो लूँगा मैं, यहाँ पर आएगा तो बात है। ज़्यादा महंगा नहीं है, पच्चीस ही डॉलर का ये। अब टोटल कैश कितना पड़ा है, one six seven four dollars. Cement के ऊपर ही आ गया ना, वेरी नाइस। अगर अंधेरा होगा पंप पर ही सो जाएंगे, सुबह उठने के बाद में फिर कंस्ट्रक्शन का काम कर लेंगे, क्योंकि घर पर अरे हाँ खाना भी लेकर जाना है, अपनी मुर्गियाँ खाली पड़ी है और बचे कुछ पैसे की क्या थोड़ी सी और मुर्गी ऐड कर लूँ, या फिर अब सीधा पिग वगैरह के लिए बान वो सब बनाना चालू कर देते हैं। एक तो चेन सॉ परचेस करने का मन कर रहा है बड़ा बहुत तेज, और जब आधा रास्ता यहाँ तक आ गए ना तो खींच के लेकर चले जाए क्या अपना पंप। ये जो अंकल का टास्क है सौ डॉलर मुफ्त के अपने को मिल जाएंगे वहाँ से, क्या किया जाए पता नहीं। जेरी कैन, जेरी कैन को तो बहुत ही पैसा लग जाते भाई, जेरी कैन के अंदर काफ़ी अच्छा खासा पैसा लग जाता है, बट एक बार फुल हो गया टेंशन हो जाएगा हमारा पूरी तरीके से ख़त्म। ये भी फुल हो गया और ये भी फुल हो गया। गाड़ी की टंकी भी फुल ही कर देता हूँ, ज़रूरत तो पड़ेगी नहीं अभी, बट आ गए हैं फ्यूल कर देते, मतलब फुल कर देते और निकल लेते है कि नहीं, टेंशन ख़त्म। और हो गए भाई, अंधेरा हो गया, अंधेरा हो गया। गुड नाइट, यहीं सो रहे हैं, यहीं से शुरुआत कर देंगे दिन की।
Early the next morning.
तो हो चुकी है प्यारी सी सुबह, गुड मॉर्निंग एवरीवन। जाते जाते एक छोटा सा काम करना है, हमारा जो यहाँ का पंप पड़ा हुआ है, इस तरह फ्यूल का क्या सीन है वो भी चेक कर लेते हैं, कितना फ्यूल पड़ा हुआ है और फ्यूल का नीड होगा या फिर जो है चल रहा। चौंतीस लीटर पेट्रोल पड़ा हुआ है भाई, बट अभी यहाँ फोर्टी थ्री परसेंट ऑयल आ गया है। क्या करूँ, एक बैरल भर लूँ क्या? यहाँ का बैरल कहाँ गया? नहीं तो गाड़ी में लगा हुआ है ना, लेकर चले फोर्टी थ्री लीटर फ्यूल है ना।
हाँ चलो लेकर ही चलते हैं, रास्ते में बेच देंगे, बट पहले नए वाले पंप का काम कंप्लीट कर देते हैं, वहाँ का बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। दो जगह से अपने को रोज़ का पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार डॉलर। मैंने तो सुना हूँ, किसी ने कमेंट करके बताया, मतलब सुना क्या पढ़ा हूँ कमेंट में, वो दोनों पंप अगर हम फुल कर देंगे ना तो एक ही पंप अपने को दिन का दस हज़ार डॉलर का तेल देगा। एक दिन में दस हज़ार डॉलर का तेल, तुम समझ रहे हो कितना ज़्यादा हो रहा है वो है, कितना ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। दस हज़ार डॉलर तो मैं ऐसे ना कमा लूँ पिग विग को बेच के ये करके। पिग भी लगेगी, मुर्गियाँ भी लगेगी ना, तो वो भी हज़ारों की तादाद में, और बहुत सारी पिग्स और मुर्गियाँ और घोड़े और दूसरे जानवर लगेंगे। ये गेम के अंदर ना कैरी करना स्लीपिंग बैग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यार। नया वाला पंप की लोकेशन मैं एक बार बार भूल रहा हूँ। यहाँ से थोड़ा सा सीधा आ गए और इधर साइड में जाना है क्या? हाँ हाँ इधर साइड में जाना है। यहीं तो कहीं छुपा हुआ है वो, नीचे ऊपर कहीं तो। अरे कहाँ चले गई हमारी न्यू लोकेशन? जनरल स्टोर पे सच, सच में हमारा पंप था भी क्या नहीं? सॉरी जनरल स्टोर के पास नहीं, हार्डवेयर स्टोर के बैक साइड में है। क्या ही भाई यहाँ ढूंढ रहा हूँ मैं, बताओ। मैं जा रहा हूँ शॉर्टकट मार के सीधा इधर। मैं अभी खेलते नहीं बैठने वाला। यहाँ से इधर जाएंगे उधर जाएंगे ना, जो है वो है। इधर ब्रिज बना हुआ है और एक रास्ता जा रहा है यार, ये पैदल रास्ता कहाँ जा रहा नहीं पता, इसको फॉलो करके जाना पड़ेगा सच में भी। ये देखो ये ब्लूप्रिंट दिख रही है अपनी। जनरल स्टोर के पास क्या ही घूम रहा हूँ मैं बॉट। ये लोकेशन ना एग्जैक्ट मार्क कर देता हूँ मैं मैप में ना पूरी पूरी, ताकि मेरे को अभी शुरुआत में कम से कम याद रहे। ये लोकेशन है। लो भाई बीस मेटल चाहिए तुम्हें, ये मैंने तुम्हें बीस मेटल प्रोवाइड कर दिया। तुम्हें चाहिए अब बीस सीमेंट। ये लो बीस सीमेंट। टारा रा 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 रा, धूम मचा ले धूम मचा ले धूम। तुम्हें लगेगा जेरी कैन, तो जेरी कैन फिट होगा ठीक। ए ले चालू होगा भाई पंप, चालू जाओ। टारा रा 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 रा। ए लो ये एक बैरल रख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ऊपर वाला तो भरा हुआ है जिसको हम बेच देंगे। और मेरे को एक और बैरल खरीदना पड़ेगा भाई, एक और बैरल खरीदना पड़ेगा। देखो दो यहाँ पर रहेगी, एक मेरे पास में, और उधर के पंप तो खाली पड़ा हुआ है वो वाला पंप, वहाँ का तो ये बैरल हमारे पास में रखा हुआ है। चलो कोई ना, तू ऑयल जमा करता रहे, प्रोसेस करता रहे, मैं कुछ वक्त बाद आऊँगा। जाते जाते एक और बैरल मैं खरीद के जा रहा हूँ। और जब यहाँ पर आ ही गए हैं तो ज़रा सा हार्डवेयर स्टोर पर तेल बेच ही देते ना, देखते तो सही कितना पैसा आएगा। लास्ट टाइम हमने वो बर्गर वाली जगह पर ना तेल बेच दिया था, अच्छा खासा पैसा आया था। अब की बार देखते यहाँ हार्डवेयर स्टोर पे कहीं मेरा बैरल भी ना बिक जाए, मेरे को सिर्फ उसके अंदर का तेल बेचना है अभी। प्लीज़ अच्छा अमाउंट दे दे, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। चार सौ तीस, 430 डॉलर दे रहा है अपने को। कितना तेल है हमारे पास? है 43 लीटर ना समथिंग कुछ बताना। हाँ सिर्फ 43 लीटर के 430 dollars. How much dollars? 430 dollars bro. ए लो कर दिया सेल। आ, अब इसका आधा पैसे का मैं एक काम करता हूँ, जाते जाते एक बैरल और ख़रीद लेते हैं, ठीक है। दो बैरल वहाँ, दो बैरल यहाँ, सेम फूल। बाद में धीरे धीरे करके और बैरल्स में बढ़ा दूंगा, बट अभी फ़िलहाल में इतना ही बैरल का नीड है, तो मतलब जितना नीड है उतना ही रखते हैं। बाद में एक एक हज़ार डॉलर जब हम एक एक हज़ार लीटर जब हम ऑयल प्रोसेस करेंगे तब तो मेरे को बड़ी गाड़ी और बहुत सारे बैरल्स लगने वाले हैं, बट अभी इसके अंदर हमारा काम चल जाएगा तो दिक्कत नहीं है। ये हो गया एक टास्क अपना कंप्लीट। अब चलना है सबसे पहले घर और जाकर मुर्गियों का देखना, क्योंकि पूरे दिन से वो लोग ने कुछ खाया नहीं है। उनका खाने पानी का तो स्टॉक है अपने पास, पानी तो अनलिमिटेड है, पानी का इतना ज़्यादा सीन नहीं बनता। अब ये जो मेरे पास में पैसा है ना, अभी कितना पैसा पड़ा हुआ है, सत्रह सौ सिक्सटी टू डॉलर, जो कि अच्छा खासा अमाउंट है। इसके अंदर मैं हर एक जानवर के ना दो दो पैर लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। हर एक जानवर के दो पैर, जैसे मेल और फीमेल एक पिग हो गई, आ, घोड़ा एक घोड़ा लाएंगे नहीं लाएंगे उसका इतना ज़्यादा सीन नहीं, क्योंकि उसका ब्रीडिंग का मेरे को पता नहीं है। एक मेल फीमेल बकरी लेकर आ जाएंगे, ऐसे करके ना सारे जानवरों के पैर लाकर उनके घर रेडी कर देंगे, ताकि हर एक जगह से हमारा वो चालू हो जाए। फाइनली आ चुके हैं घर मुर्गी लोग। मुर्गी मुर्गी, अबे तेरी ऐसी की तैसी, अंदर को अबे वहाँ कहाँ जा रही है, कहाँ जा रही है, अंदर को आ। ये देखो ये ब्राउन एग है, अंडे चेक करने की मेरे को मशीन भी लानी पड़ेगी। क्या करूँ, कलेक्ट कर लूँ क्या? हाँ ठीक है कलेक्ट कर लेते हैं जो भी अंडे हैं, बट कलेक्ट करने से पहले खा लिए भाई, खा लिए। ए लो खाना डाल दिया इसमें भी, और थोड़ा खाना इसमें भी। पानी भी हो गया होगा, ख़त्म हो गया होगा पक्के से। नहीं पाँच आठ लीटर पानी है, रुक जाओ। यहीं से खड़े खड़े नज़दीक मैंने कुआं बनाया इसलिए था कि अब मेरे को बार बार ना घूम कर आने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ही काम कर दूँ। ये ले सात लीटर इसमें, बच्चा कुछ इसमें पानी का हो गया टेंशन ख़त्म, खाना फुल कर दिया। अब जाकर मेरे को खाने की बैग लेकर आनी पड़ेगी, ठीक है। टोटल मेरे पास में ग्यारह बारह अंडे तो हो गए हो गए अभी। और कहा है एक अंडा यहाँ, एक अंडा यहाँ है क्या? नहीं ये तो टट्टी है, पता चले टट्टी भी उठाकर रख लूँ मैं तो हो गया भाई, टट्टी वाला अंडा हो जाएगा फिर वो। ये ब्राउन वाला अंडा। और अभी दो कपल को मैंने अंदर जाते हुए देखा है, थोड़ा सा उनकी प्राइवेसी के अंदर उल्लंघन करेंगे अपन। रुको, शायद से हो सकता है अंदर कुछ दिया हो। ए तुम लोग को खुले में ही अंडे देने की आदत हो गई है क्या? इतना तुम्हें आलीशान मैंने घर बनाया हो तुम्हारे लिए, हैं?
पचहत्तर मुर्गी की कैपेसिटी है यहाँ पर, और मैं सिर्फ दो मुर्गी, दो नहीं पाँच रख रहा हूँ, तो भी तुम्हें चलो ठीक है कोई ना। बास्केट अंदर कितने, बारह अंडे होगा इसके अंदर, चलो ठीक है वेरी नाइस। अब दोनों जगह ऑयल प्रोसेस होता रहेगा। मेरे को लकड़ी जमा करनी है बाँध के लिए, और थोड़ा थोड़ा ना छोटा मोटा कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करना है। अब की बार ऐसे बड़े बड़े बाँध नहीं बनाने वाले, लिमिटेड चीज़ें बनाएंगे और हर एक चीज़ का सेक्शन बनाने वाले हैं। मेरे दिमाग में तो ऐसा प्लान है कि ब्रीडिंग वाला जो बांस हो गए, जो जानवर हो गए, उनके घर अलग बनाएंगे, जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ब्रीडिंग और जानवरों की क्वांटिटी हम बढ़ाएंगे। बाकी कुछ सेक्शन ऐसे बनाएंगे जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जानवर प्रोडक्शन के काम में आएंगे, जैसे बकरी हो गई, बकरी के दूध से चीज़ बना लेंगे, और गाय हो गई, गाय के दूध से चीज़ बना लेंगे, तो ऐसे कुछ रखेंगे। और ऐसी मुर्गियों का घर ना मैं सोच रहा हूँ एक और बना ले छोटा मोटा, जहाँ पर सिर्फ मुर्गियाँ रहेगी काटने के लिए, मतलब उनको सिर्फ हम बर्गर वाली शॉप पर जाकर बेचेंगे, उनका सिर्फ मीट वगैरह वो यूज़ करेंगे, जैसे पिग का मीट हो गया, अ, मुर्गी का मीट हो गया, ये सारा ना जो प्रोडक्शन वाले जानवर हो गए वो अलग रखेंगे, जो ब्रीडिंग वाले सेक्शन हो गए वो अलग रखेंगे। ऐसे मैं सोच रहा हूँ। अब देखते हैं, धीरे धीरे प्लान करते हैं। बट एक काम करते हैं, आज के एपिसोड को यहीं तक रखते हैं। एंजॉय किया तो तुम्हें पता ही है क्या करना है। बाकी अपडेट्स के लिए Instagram पर फॉलो कर सकते हो, सारे सोशल्स का लिंक तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो एक बार चेक कर लेना अगर पर्सनल ज़िंदगी में कुछ इंटरेस्ट है तो। बाकी मिलता हूँ मैं आप सभी से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you.